Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग प्लांट के बारे में बात करेंगे। ये फ्लावरिंग प्लांट रेयर है, बहुत कम देखने को मिलता है। हमने भी हमारे गार्डन में फर्स्ट टाइम इसे सीड से ग्रो किए थे ये प्लांट को। इसके फ्लावर और इसके फ्लावर की खूबसूरती बहुत ही सुंदर है, यूनिक है और बहुत ही हार्डी प्लांट है। और एक इसकी बहुत ही अलग खासियत है, वो आपको बताएंगे। तो आज इसकी पूरी कंप्लीट केयर बताएंगे। इसका नाम क्या है, इसे सनलाइट कैसी चाहिए, पानी कितना चाहिए, खत कैसे दे अच्छे फ्लावरिंग के लिए, इसके फ्लावर की लाइफ कितनी होती है, ये सभी बातें शेयर करेंगे हमारे अनुभव से। क्योंकि ये प्लांट के बारे में हमने बहुत सर्च किया, लेकिन हमें कहीं पे भी इसकी अच्छे से जानकारी मिली नहीं है। तो चलिए सबसे पहले आपको बता देते हैं इसका नाम। देखिए, इसका नाम है सफ़ेद बिजली। बहुत ही रेयर ये प्लांट है। ये डेजी फैमिली से आता है, डेजी के परिवार से आता है, लेकिन ये डेजी के फ्लावर नहीं है और सफ़ेद बिजली के नाम से ही इसे पहचाना जाता है। सफ़ेद बिजली ही इसका सही नाम है। सफ़ेद बिजली हमने सर्च किया तो कहीं पे भी इसका वीडियो या इसके बारे में जानकारी हमें मिली नहीं, क्योंकि हमने फर्स्ट टाइम इसके सीड्स लाए थे तो हमें भी देखना था कि इसकी केयर कैसे करें, कब लगाना है। तो सर्च करने के बाद कुछ भी मिला नहीं। फिर हमने ही अंदाजे से सितंबर महीने में इसे ग्रो किया था। सीड से इसका वीडियो भी हमने अपलोड किया था। खाली कोकोपीट में इसके सीड्स उगाए थे। आठ दिन में ही इसके सीड्स उग गए। फिर 25 दिन के बाद, 20-25 दिन के बाद हमने छोटे-छोटे पानी पीने के जो कागज़ के ग्लास आते हैं ना, उसमें फर्स्ट टाइम रिपोर्ट किया है और उसके बाद इसे बड़ा पॉट फाइनल दे दिया है। 15-20 दिन उसी छोटे-छोटे कागज़ के ग्लास में रखे, उसके बाद बड़ा पॉट दिया है। इसे पॉट साइज़ जितनी बड़ी देंगे उतने अच्छे से ये प्लांट ग्रो होंगे और उतने ज़्यादा ये फ्लावरिंग करेंगे। लेकिन हमें पता नहीं था तब, तो हमने बहुत ही छोटे-छोटे पॉट में आठ इंच दस इंच के पॉट में इसे लगाया था। यानी वो साइज़ के आठ इंच के पॉट में फाइनल इन्हें रिपोर्ट किया था।
तो फिर बाद में ऐसा लगा कि नहीं, इसे बड़ा पॉट चाहिए तो अभी तो ये नेक्स्ट सीज़न में ही हम करेंगे। तो पॉट साइज़ इसे 10 इंच 15 इंच 10 इंच के ऊपर ही दीजिए 15 इंच 12 इंच का भी दे दिए, बड़ा से बड़ा पॉट भी दे दिए तो अच्छे से ये चलते हैं। बहुत सारे कलर में ये फ्लावर आते हैं। देखिए हमारे पास येलो वैसे ज़्यादा है, रेड है, पिंक है, ऑरेंज है, मल्टी कलर में मिक्स एंड मैच ऐसे फ्लावर्स है। जब इसका ये फ्लावर पूरा खिलता है तो बॉल जैसा ऐसा गोल बनता है। बहुत सारे अंदर पेटल्स होते हैं, इतने सारे पेटल्स बन के फिर बहुत ही एक बॉल के शेप में राउंड में ये फ्लावर दिखता है। दूर से देखा जाए तो ये मैरीगोल्ड जैसे दिखते, गुलदावदी जैसे दिखते, कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि ये फ्लावर सफ़ेद बिजली के हैं। तो बहुत सुंदर ये विंटर का, विंटर सीज़न में खिलने वाला फ्लावरिंग प्लांट है सफ़ेद बिजली का। आपने कभी ये फ्लावर को उगाया है आपके गार्डन में? आपको इसकी कुछ जानकारी होंगी फ्रेंड्स तो ज़रूर बताएँ, क्योंकि हमारे हिसाब से आज तक हमने किसी के भी गार्डन में ये फ्लावर को उगाते हुए हमने नहीं देखा है। और नर्सरी में तो आज तक इतनी सारी नर्सरी घूमे, लेकिन ये फ्लावरिंग प्लांट हमें नर्सरी में भी नहीं मिला है। तो आपको कुछ जानकारी होंगी तो ज़रूर बताएँ, हम इसके बारे में तो पूरी आपको जानकारी देंगे। अगर आपने नहीं उगाए होंगे कभी, आपको इसके बारे में पता नहीं होगा, तो आने वाले सीज़न में, विंटर सीज़न में इसे ग्रो करके देखिए और इसकी खूबसूरती देखिए। इतने सुंदर ये फ्लावर लगते हैं और ये फ्लावर की लाइफ भी बहुत ज़्यादा है। पंद्रह से बीस दिन तक ये फ्लावर अच्छे से चलते हैं। देखिए कितने सुंदर सुंदर ये फ्लावर लगते हैं। देखिए ऐसी एक स्टिक निकलती है। स्टिक पहले तो छोटी छोटी ऐसी कलियां आती है, फिर जैसा फ्लावर बड़ा होते जाता है तो स्टिक इसकी निकलती है। स्टिक के ऊपर ये बॉल जैसा देखिए इस तरह से खड़ा रहता है। बहुत ही सुंदर लगते हैं फ्रेंड्स। जितना कैमरे में अच्छा नहीं लग रहा ये फ्लावर, नहीं दिखता नहीं है, उससे कहीं सौ गुना ऐसे नेचुरली देखे तो बहुत ही सुंदर लगते हैं। जरबेरा को भी ये पीछे छोड़ देता है। जरबेरा के जो फ्लावर प्लांट होते हैं उसको भी ये पीछे छोड़ देता है। इतने सुंदर इसके फ्लावर है। इसकी पत्तियां भी बहुत अलग है। माना जाए तो ये डेजी फैमिली से है, लेकिन डेजी के जो प्लांट होते हैं, फ्लावर्स होते हैं, उसकी पत्तियां अलग होती है और फ्लावर भी अलग होते हैं। लेकिन इसके फ्लावर देखिए बहुत सुंदर इसके फ्लावर लगते हैं। हर एक प्लांट की एक खासियत होती है फ्लावर प्लांट की, वैसे इसकी भी बहुत अच्छे से एक ब्यूटी है। तो चलिए सबसे पहले आपको बता देते हैं कि इसे सनलाइट कितनी देनी चाहिए। देखिए, इसे सनलाइट वैसे पूरे दिन की भी दें, सुबह से शाम तक तो अच्छे से चलते हैं। अगर पूरे दिन की भी सनलाइट इसे नहीं मिली, कम से कम सुबह से 12 बजे तक की भी सनलाइट इसे मिली तो बहुत अच्छे से ये फ्लावरिंग करता है। ज़्यादा भी पूरे दिन की भी सनलाइट देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बारह एक बजे तक की भी सनलाइट देंगे, नहीं पाँच छः घंटे की भी सनलाइट देंगे तो भी बहुत अच्छे से ये फ्लावरिंग करता है। देख रहे हैं कितने सुंदर सुंदर ये फ्लावर है, नज़दीक से आपको दिखा रहे हैं। पूरा ये खिल जाता है तो गोल बनता है, बॉल जैसे बनता है। उसके बाद तो इसकी खूबसूरती देखने लायक होती है। देखिए कितना सुंदर ये फ्लावर लग रहा है, सब फ्लावर बहुत अच्छे हैं। तो पूरे दिन की सनलाइट दीजिए और पाँच छः घंटे की भी सनलाइट दीजिए, अच्छे से ये फ्लावरिंग करेगा, फिर से बोल रहे हैं। तो नेक्स्ट है, इसे सॉइल मिक्सचर कैसे देना है, इसके लिए मिट्टी कैसी बनानी है। विंटर प्लांट्स को हम जैसे मिट्टी बनाते हैं, सॉफ्ट भुरभुरी, पूरी पोषक तत्व से भरी, ऐसी अच्छे से खाद वगैरह मिला के, इसके लिए भी वैसे ही मिट्टी हमने बनाई थी। क्योंकि ये विंटर सीज़न के फ्लावरिंग प्लांट है, सफ़ेद बिजली के। ड्राई कंपोस्ट जो होता है, जैसे वर्मी कंपोस्ट है, गोबर की खाद है, किचन वेस्ट कंपोस्ट है, जो भी खाद, पत्तियों की खादें उपलब्ध रहती है तो हमारे पास वही हम मिट्टी में मिलाते हैं। पचास परसेंट मिट्टी ली थी, तीस परसेंट खाद दिया था पत्तियों का, और बीस परसेंट राइस हस्क मिलाया था, क्योंकि हमारे यहाँ की चिकनी मिट्टी है तो राइस हस्क मिलाना ज़रूरी था। राइस हस्क मिलाते हैं तो उसका खाद बनता है, वेस्ट नहीं जाता है, उससे भी हमारे पौधे खाना लेते हैं तो राइस हस्क बहुत अच्छा रहता है। अगर आपके यहाँ की चिकनी मिट्टी है, उसको भुरभुरी बनाना है तो राइस हस्क ज़रूर मिलाएं। कोकोपीट मिलाने से तो अच्छा है राइस हस्क। इस तरह से सॉइल बनाई थी हमने। देखिए ये flowering plant बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, हेवी फ्लावरिंग करता है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ये फ्लावर देता है। पहले तो हमने अच्छे से कंपोस्ट तीस परसेंट मिला दिया था। सीजनेबल जो प्लांट होते हैं, flowering plant होते हैं, मिट्टी में ही अच्छे से खाद मिला देते हैं तो प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, फास्ट होती है। तो आपके पास जो भी कंपोस्ट हो ऑर्गेनिक, वो एक बार तीस परसेंट मिट्टी में मिला देंगे तो प्लांट की ग्रोथ अच्छे से होते रहेंगी।
फाइनल रिपोर्ट करने के बाद हर पंद्रह दिन में अदल बदल के लिक्विड मैन्यूअर देना होता है। इन्हें फ्लावरिंग के लिए भी तैयार करना होता है। जब इसकी फर्स्ट कली दिखी, दो से सवा दो या ढाई महीने में ये कलियाँ बनाना शुरू करता है। पहले तो इनकी ग्रोथ के लिए गोबर के खाद का लिक्विड या वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड देते थे और जैसे ही कली दिखने लगी तो इनकी ग्रोथ अभी हमें नहीं करनी थी क्योंकि ये फ्लावरिंग के लिए तैयार हो रहा था, कलियाँ इस पर आ रही थी। तो ऐसा खाद देना था, ऐसा लिक्विड देना था कि ये अच्छे से फ्लावरिंग कर सके। जब ये फ्लावरिंग पे आता है, अपनी कलियाँ बनाना शुरू करता है तो वैसे समय में जिसमें ज़्यादा पोटेशियम हो ऐसा ही खाद हमें देना होता है क्योंकि इसे फ्लावरिंग के लिए तैयार करना होता है। हम तो पूरा ऑर्गेनिक ही खाद घर में जो फ्री के खाद बनते हैं, एंजाइम्स है, वो भी देते हैं। केले के छिलके का लिक्विड बना के देते हैं या पाउडर रहता है उसका बना हुआ, उसका भी लिक्विड बना के देते हैं। प्याज के छिलकों में भी बहुत सारा पोटेशियम होता है, केले के छिलकों में भी बहुत सारा पोटेशियम होता है और ऑर्गेनिक भी आजकल मार्केट में पोटैश मिल रहा है। तो आपके घर में केले के छिलके नहीं होंगे, प्याज के छिलके नहीं होंगे तो ऑर्गेनिक आप खाद ले सकते हैं पोटैश तो अच्छे से मिल जाता है। तो उसे भी हर दस दिन में, पंद्रह दिन में आप दे सकते हो। सरसों के खली में भी बहुत पावर होता है फ्लावरिंग करने के लिए, उसमें भी बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। उसमें भी थोड़ा पोटैश मिला दिया या केले के छिलके मिला दिए तो मिक्स ऐसा लिक्विड भी बना दिया, वो भी चलता है। देखिए हमारे अडेनियम पे कितने अच्छे से फ्लावर आ रहे हैं, कितने सुंदर ये फ्लावर लग रहे हैं बड़े बड़े साइज़ में। और हमारे यहाँ तो विंटर में अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं हमारे अडेनियम। तो इस तरह से जिसमें ज़्यादा पोटैश हो, जब तक इसे ये फ्लावरिंग करता है तो पोटेशियम की इसे ज़रूरत होती है। अच्छे से पोटेशियम खाद दे दिए जाए तो लंबे समय तक ये अप्रैल मई तक फ्लावरिंग अच्छे से करते रहेगा। अभी दो ढाई महीने हो गए हैं ये फ्लावरिंग कर रहा है, हमने वीडियो नहीं बनाया, टाइम नहीं मिला, इसलिए अभी सोचा कि ये इसका एक बार वीडियो बना दिया जाए, क्योंकि हमने बोला था एक बार इसका वीडियो शेयर किया था तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे, तो इसके बारे में हम पूरी जानकारी देंगे। अभी बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, सबसे इसकी एक कमज़ोरी है और सबसे अलग ये प्लांट है।
इसके लिए पानी कितना देना है, कैसे देना है वो बताते हैं। देखिए विंटर प्लांट को वैसे हम डर डर के चेक कर कर के पानी देते हैं कि ये प्लांट ख़राब न हो जाए, ज़्यादा पानी की वजह से प्लांट ख़राब न हो जाए। सोच समझ के विंटर प्लांट को हम पानी देते हैं, लेकिन इसकी बात कुछ अलग है। इसको जितना ज़्यादा पानी देंगे उतना ज़्यादा ये प्लांट खुश रहता है। देखिए दिसंबर जनवरी में भी हम इतनी ठंड होने के बाद भी सुबह और शाम दोनों टाइम इसे पानी देना होता था। अभी तो दो टाइम दे ही रहे, लेकिन उस टाइम भी दिसंबर जनवरी में भी दो दो टाइम पानी देना होता था इसे, और वो भी भर भर के बिना चेक किए। इतना ये पानी माँगता है, इसकी एक खासियत ये है। नहीं तो हमें डर लगता है ना कि ज़्यादा पानी हो जाए तो हमारा प्लांट ख़राब हो जाए, लेकिन इसका ये प्लांट का अलग ही नेचर है, अलग खासियत है। इसको इतने विंटर में भी दो दो टाइम पानी देना पड़ रहा था। कभी-कभी हम परेशान हो जाते थे कि दो दो टाइम पानी देना पड़ रहा है इसको, एक आध बार नहीं दे देते पानी दूसरे शाम को, तो सुबह आते थे तो ये पूरा मुरझा जाता था, फिर देखने में अच्छा नहीं लगता था। इसलिए बिना भूले शाम को पानी हम इसे ज़रूर देते थे। सुबह तो वैसे देते ही थे, लेकिन शाम को भी पानी देते थे और ये बहुत खुश होता था पानी देने के बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इतने सुंदर फ्लावर है और ये प्लांट में क्वांटिटी में फ्लावर खिलते हैं, लेकिन इसका खाना पीना बस अच्छे से करो तो उसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और गार्डन में जब ये खिलते हैं तो चार चाँद हमारे गार्डन में लगा देते हैं और फ्लावरिंग भी बहुत समय तक ये करते हैं, इसके फ्लावर भी बहुत समय तक टिकते हैं। तो आप नेक्स्ट सीज़न में विंटर में ये प्लांट ज़रूर ग्रो करें। कहीं से भी आप सर्च करें, इसके सीड्स प्लांट्स ले आए, आपके गार्डन में इसको जगह ज़रूर दें। और हाँ, सूखे फ्लावर्स को हमेशा हटाते जाएं, क्योंकि न्यू न्यू कलियाँ ये बनाता है। अगर सूखे फ्लावर्स हम हटाएंगे नहीं, देखिए कितना सुंदर फ्लावर है, तो इसके सूखे फ्लावर्स आप हटाएंगे नहीं तो पूरी एनर्जी ये सीड्स बनाने में लगा देगा। तो जब तक आपको सीड्स नहीं चाहिए और फ्लावरिंग चाहिए तो सूखे फ्लावर को हटाना पड़ेगा। अप्रैल मई तक ये फ्लावरिंग करेगा ऐसा हमें लग रहा है। अब देखते हैं कब तक ये फ्लावरिंग करता है, कितने दिन तक फ्लावरिंग करता है, उसके बाद इसका कैसे क्या होता है, सीड्स कैसे बनाता है।
बिना जानकारी के इसके बारे में कुछ भी हमें पता नहीं था। सीड्स से सीड्स को उगाने से लेके इसके फ्लावरिंग तक हमने अपने मन से ही इसकी सेवा की, इसकी केयर की और रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिला। बहुत कुछ सीखने को मिला। कुछ भी जानकारी न होते हुए भी ये प्लांट को इतने सारे फ्लावर्स आए तो बहुत आनंद हुआ और अच्छा भी लगा कि बहुत कुछ सीखने को मिला है हमें। जब भी हम सीड्स से प्लांट उगाते हैं तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सफ़ेद बिजली के ये फ्लावर प्लांट बहुत ही सुंदर है। बार बार कहने को हमारा दिल कर रहा है और वही वही हम बार बार कह रहे हैं, सुंदर फ्लावर है, क्योंकि इसकी कोई भी परेशानी नहीं है, कोई कीड़ों का अटैक इस पे होता नहीं है। आज तक ग्रो करने से लेके आज तक फरवरी महीना शुरू है, देखिए तो कोई भी कीड़ों का अटैक हमने इस पे नहीं देखा है। इतने सुंदर ये फ्लावरिंग प्लांट है। तो ठीक है फ्रेंड्स, हमारे अनुभव से हमने जितना भी सीखा है वही आपसे शेयर किया है, वही आपको बताया है। इनकी केयर, इनका खाना पीना, इनका रख रखाव हम कैसे करें, कैसे देखभाल करें। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.